खेल का नियम है किसी की हार किसी की जीत तय है, लेकिन कल की शाम करोड़ों भारतीयों का दिल टूटा और worldcup जीतने का सपना अधूरा रह गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं N27 news, आपके साथ मैं हूं खुशी मित्तल। विश्व कप 2023 बहुत सारे सपने सजाए थे, बहुत सारी चीज़ें सोची थी, रविवार शाम को ये होगा, रविवार शाम को वो होगा। भारतीय टीम जिस तरह से टूर्नामेंट में खेली है वैसे फाइनल में भी हमें कोई नहीं रोक सकता। ऑस्ट्रेलिया हो या कोई भी बड़ी टीम, इस बार तो विश्व कप हमारा है। लेकिन वो सब कुछ, वो सपना टूट गया है। भारतीय टीम के इस हार के बाद कप्तान रोहित शर्मा, viratkohli और मोहम्मद सिराज की आंखों में आंसू छलक पड़े। सिराज को तो मैदान पर बाकी साथी खिलाड़ियों ने संभाल लिया, जबकि रोहित आंसू भरी आंखों लिए मैदान से बाहर आए और वो भी काफ़ी ज़्यादा निराश दिखे। मैच के बाद प्रेजेंटेशन के दौरान उन्होंने खुद ये चीज़ मानी कि ऑस्ट्रेलिया ने अच्छी साझेदारी की, जिस वजह से ये मैच उनके हाथों में चला गया। रोहित शर्मा ने क्या कुछ कहा, ये जानते हैं। मैच का रिजल्ट हमारे मन मुताबिक नहीं रहा, हम आज उतना अच्छा नहीं खेले। केएल और viratkohli ने अच्छी पार्टनरशिप बनाई। हम 270 से 280 के स्कोर की उम्मीद कर रहे थे, पर हम नियमित इंटरवल्स पर अपने विकेट खोते रहे। जब आपके पास बोर्ड पर 240 रन होते हैं तो आपको लगातार विकेट लेने होते हैं। ट्रेविस हेड और मार्शल को क्रेडिट देना चाहिए, दोनों ने एक बड़ी पार्टनरशिप बनाई और हमसे मैच छीन लिया। इस सारी बातों के बाद रोहित शर्मा ने एक बात और कही, एक लाइन ऐसी, एक पंक्ति ऐसी जिससे हर indiancricketfans जुड़ा हुआ महसूस करेगा और ये ज़रूर सोचेगा कि ये बात ज़रूर रोहित शर्मा ने अपने अंतर मन से कही होगी, क्योंकि वो आखिरी क्षण जब हमने देखा मैच ख़त्म होने के बाद रोहित शर्मा का वो कदम जब वो मैदान से बाहर जा रहे थे, वो उनकी नम आंखें, वो भावनात्मक चेहरा, कहीं ना कहीं हर भारतीय फैंस उस पल से जुड़ गया। सबने वो चीज़ महसूस की। रोहित शर्मा ने कहा कि हमने हर संभव कोशिश की, हमने हर प्रयास किया, लेकिन मुझे लगता है कि हमारे बल्लेबाजों के लिए विकेट काफ़ी मुश्किल था। इस हार के बाद विराट भी अपनी नम आंखें रोक नहीं पाए। वो अपनी पत्नी अनुष्का के गले लग तब रो पड़े जब ऑस्ट्रेलिया को बस 10 रन चाहिए थे जीतने के लिए। लेकिन अब एक ही बात कहनी है, उतार चढ़ाव जीवन का हिस्सा है। हम फिर इंतज़ार करेंगे एक और फाइनल का और हमेशा ऐसे ही आपको सपोर्ट करते रहेंगे। इस पूरे टूर्नामेंट के लिए धन्यवाद teamindia. worldcup की अगली बारी हमारी होगी। तो अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27 news।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।